तो जी हाँ प्यारे बच्चों, आपका यहाँ पे 28 आपका सितंबर का यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास आपका यहाँ पे आपका रियल पेपर क्लास आपका सेवेंथ का आपका सत्र दो हज़ार बाईस तेईस का त्रैमासिक आकलन आपका विषय हिंदी का मेरे पास एकदम ओरिजिनल पेपर आ चुका है।
क्या बात है।
पूरा पेपर यहाँ पे आपको सेम टू सेम आपको यहाँ पे आएगा,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नानजी भाई अभी आएगा रोड पे।
सेम आपको यहाँ पे आएगा। देखिए पूर्णांक आपको यहाँ पे आपका 80 नंबर का होगा। समय आपको यहाँ पे आपको तीन घंटा दिया जा रहा है और इसके साथ मैंने आपको 26 तारीख का आपको जो पहला पेपर आपका गणित का है उसका मैंने सोल्यूशन डाल दिया है। साथ में आपका यहाँ पे सेकेंड पेपर आपका 27 आपका सितंबर का इंग्लिश का पेपर डाल दिया। यह आपका तीसरा पेपर है। तो फटाफट पूरा पेपर आप अच्छे से कर लीजिए। आपको यहाँ पे देखिए हर एक क्वेश्चन के आपको आपको यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे हर एक क्वेश्चन को आपको यहाँ पे आंसर सहित आपको मिल जाएगा। देख सकते हैं सातवां आठवां करके ग्यारहवां और इसके बाद आपका तेरहवां चौदहवां और इसके बाद पंद्रहवां सोलहवां सत्रहवां और इसके बाद आपका ये टोटल सत्रह क्वेश्चन है। तो सत्रह के सत्रह क्वेश्चन का आंसर आपको मैं इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारे क्वेश्चन के आंसर बहुत ही ऑथेंटिक और आपके सटीक आंसर मिलेंगे। वीडियो पर अंत तक बने रहिए, आप टॉपर बन के निकलोगे। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो भी छात्र यहाँ पे पहली बार विजिट कर रहा है वीडियो को दिल से लाइक कर दो यार, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। देखिए सबसे पहले आपको कुछ निर्देश दिए हैं, निर्देश से आपको कोई मतलब नहीं है, सभी प्रश्नों करना अनिवार्य है और प्रश्नों के उत्तर इसी प्रश्न पत्र में आपको करना है। आपको ऐसा मिलेगा, सबसे पहले आपको मिलेगा सही विकल्प आपको चुनने के लिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, पहला क्वेश्चन लिखा है आगाज शब्द का विलोम शब्द क्या होता है, आपका दो अंक का, तो आपको इसमें राइट आंसर आगाज का मतलब क्या होता है, यहाँ पे आपका पृथ्वी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको आंसर ऐसे करके लिखना है, उत्तर में आपको यहाँ पे पृथ्वी लिखना है। मैं आपको यहाँ पे सिर्फ आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि आपको आंसर आपका ये होगा, लेकिन लिखना आपको यहाँ पे इस प्रकार से है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे दूसरा दूसरा क्वेश्चन आपका दिया गया है मृदुल का आपका अर्थ क्या है, तो आपको सिंपल अर्थ आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे मधुर हो जाएगा, ठीक है। उत्तर में आप यहाँ पे मधुर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद क्वेश्चन तेरहवा, देखिए तीसरा क्वेश्चन आपको क्या लिखा है यहाँ पे, तीसरा क्वेश्चन लिखा है दिए गए आपको यहाँ पे जो शब्द आपका अलग हो आपको उसे चुनना है, तो गगन, हवा, वायु और पवन, ठीक है। तो देखिए हवा आपका यहाँ पे क्या होता है, आपका वायु होता है, ये आपके सभी आपके समान है, लेकिन आपका गगन यानी आपका आकाश होता है, तो आपको राइट आंसर आपको यहाँ पे आकाश करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसे कर लीजिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे चौथा, चंद्रशेखर आजाद की तरह कौन सा आचरण आप स्वयं में चाहेंगे, क्या आपका देशभक्ति चाहेंगे, सहयोग की भावना, योग्य और समझदार, या फिर इनमें से सभी। तो देखिए बहुत सिंपल आंसर है, आपको यहाँ पे आंसर इनमें से आपका सही, ठीक है। आपके पास देशभक्ति वाला भावना भी होनी चाहिए, सहयोग की भावना होनी चाहिए, योग्य व समझदार होना चाहिए, यानी कि आपका तीनों होना चाहिए। और इसके बाद क्वेश्चन आपका देखिए पांचवा, क्या क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन दिया गया पांचवा, शक्ति सिंह के चरित्र में कौन सी आपका बात हमें अपनाना चाहिए, सही विकल्प आपको चुनकर लिखना है। देखिए आप ऐसे करेंगे आंसर पहले ही देख लेंगे तो आपको यहाँ पे अच्छे समझ में नहीं आएगा, याद नहीं रहेगा पेपर में। आंसर आपको यहाँ पे द्वेष भावना होगा, या फिर राज छोड़कर जाना, या फिर भ्रात की भावना, या फिर आपका यहाँ पे मतभेद की आपका भावना। तो आपको राइट आंसर आपको यहाँ पे भ्रात प्रेम की आपका यहाँ पे भावना हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन छठा नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार आपका यहाँ पे उसका आपको नाम लिखना है, आपका क्या उपमा है या फिर आपका यहाँ पे श्लेष होगा या फिर अनुप्रास होगा या फिर आपका यमक होगा, ठीक है। तो मन समर्पित आपका तन समर्पित और यह जीवन समर्पित, इसमें से कौन सा आपका अलंकार होगा? तो देखिए जिसमें आपको यहाँ पे तन मन धन आपका ऐसे करके आपको आ जाए तो कौन सा अलंकार होता है? आपको यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, जब दो या दो यहाँ पे लिखना है, दो या दो से अधिक आपका यदि वर्णों के प्रति हो, किसके हो आपका वर्णों का प्रति होता है तो उसे कहते हैं आपका अनुप्रास अलंकार। तो देखिए आपका यहाँ पे सा यहाँ भी आ रहा है, सा यहाँ भी आ रहा है, ठीक है, और आपका यहाँ पे सा यहाँ भी आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होता है, वर्णों के आवृत्ति पर आपका अनुप्रास अलंकार होता है, इसलिए आपको यहाँ पे आंसर क्या करना है, आपको यहाँ पे अनुप्रास कर देना है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका सातवां, तो सातवां क्वेश्चन आपका यहाँ पे लिखा गया है आपको अति अति लघुत्तरी क्वेश्चन आपका चार नंबर क्वेश्चन है, आपका यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है क्या, निम्नलिखित बिंदुओं पर आपको एक वाक्य लिखना है। शिक्षा के क्षेत्र में ठाकुर प्यारे सिंह का योगदान क्या है, तो उत्तर लिख दीजिए 1909 में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना की थी। इसके बाद क्वेश्चन दूसरा, 9 अगस्त 1925 की घटना आपको यहाँ पे, तो शाहजहांपुर में लखनऊ से आ रही ट्रेन को काकोरी में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के आपका कर्मचारियों ने लूटा था। और इसके बाद देखिए मोंट्यू फाउंडेशन क्या है, तो देखिए प्रतिभावान युवकों और नवयुवतियों को जिन्हें धनाभाव के कारण उच्च शिक्षा से वंचित होना पड़ता है, विश्वविद्यालय की शिक्षा प्राप्त करने में सहायता करता है आपका यह मोंट्यू फाउंडेशन। इसके बाद लोकमान्य तिलक कौन थे, तो लोकमान्य तिलक आपके ब्रिटिश राज के दौरान स्वराज के सबसे पहले और मजबूत अधिकारों अधिवक्ताओं में से एक थे तथा भारतीय अंतःकरण में एक प्रबुल प्रमूल अमूल आपका परिवर्तनवादी थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर में क्या लिखा है, आपको इसका समास आपका विग्रह करना है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अमृत वर्षा चुहुल पुहुल सुगर घड़ी चारों खुर, ठीक है। तो देखिए आपको इसको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे इसका आंसर आपको समास विग्रह करना है, ठीक है। तो अमर, आपको मैं आंसर बताता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। देखिए क्या लिखा है, अमृत वर्षा मतलब अमृत का वर्षा, ठीक है। और जिसमें आपका क्या होता है, आपका का की आता है, ये आपका किस पे आता है, आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से देखिए कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से संबंध का के की, ठीक है। तो संबंध बता रहा है मतलब अमृत से आपका वर्षा होगा, आपको आंसर संबंध आपका यहाँ पे हो जाएगा, संबंध आपको होता है तत्पुरुष समास, ठीक है। तो आपको पहले बारे में आपको यहाँ पे आपको तत्पुरुष समास आपको करना पड़ेगा, ठीक है, कर दीजिएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका लिखा है चूहुल पुहुल, तो चूहुल पुहुल मतलब क्या होता है आपका चहल पहल, तो चहल पहल आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका द्वंद्व समास हो जाएगा, ठीक है। आपको इसमें लिखना पड़ेगा नाम। और इसके बाद सुगर घड़ी, यानी कि आपका सुगर घड़ी मतलब क्या होता है आपका सुबह की घड़ी, तो सुबह की घड़ी आपका ये भी आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है, आप लिख दीजिए। और इसके बाद आपको चारों खूंट, तो चारों खूंट, आपका चारों खूंट आ रहा है, आपका संबंध है, तो आपका यहाँ भी आपका यहाँ पे तत्पुरुष हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके तीन आपके तत्पुरुष आ रहे हैं, बाकी आपका यहाँ पे एक आपका द्वंद्व आ रहा है, आपको आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन आपका नवा नंबर देखिए, आपका चौमास के महीना में तुअर घर के आसपास का बदलाव होते लिखाओ, ठीक है। आपको यहाँ पे इसका आपको यहाँ पे बताना है, तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको लिखना है। देखिए इसका मतलब क्या होता है, चौमास के महीना में, तो चौमास आपका यहाँ पे जो आपका महीना होता है उसमें तुअर घर के आसपास का क्या-क्या बदलाव होता है, तो आपको यहाँ पे आंसर आपको अपनी भाषा में आप लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है कैसे बदलाव होता है। तो चौमास में आपको कौन-कौन से फसलें बोई जाती हैं, कैसे करना है, आपको इसे अपने शब्दों में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए, इसके बाद क्वेश्चन दस में देखिए, निम्नलिखित शब्दों में आपको यहाँ पे कविता के आपको यहाँ पे रचना करना है, ठीक है। क्या करना है आपको, कविता की रचना करना है, जैसे पानी हो गया, छाया हो गया, खिलौना हो गया, फूल हो गया, भंवरा हो गया, दिन हो गया और रंग आपको बिरंगा हो गया, ठीक है। तो क्या करना है आपको यहाँ पे शब्दों का प्रयोग करके आपको कविता की रचना करना है, ठीक है। तो आप अपने भाषा में इन शब्दों का एक आप क्या करेंगे यहाँ पे उपयोग करके आप एक यहाँ पे कविता कर लीजिए। और इसके बाद देखिए आपको जो क्वेश्चन बताने लायक है मैं आपको उनका आंसर दे रहा हूँ। जैसे क्वेश्चन आपका ग्यारहवां लिखा है, क्या लिखा है, इस चित्र को आपको यहाँ पे पहचान कर आपको इनके बारे में लिखना है। देखिए ये किसका चित्र है आपका, अब्दुल कलाम जी के आपका यहाँ पे चित्र है। ये आपके देश के राष्ट्रपति थे 2007 से लेकर आपके 2012 तक। तो देखिए अबुल पाकिर जैनुल आबेदीन अब्दुल कलाम, ठीक है, जो मिसाइल मैन और जनता के राष्ट्रपति के नाम से आपका जाने जाते थे। भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें निर्वाचित राष्ट्रपति थे। वे भारत के पूर्व राष्ट्रपति, जाने माने वैज्ञानिक और यहाँ पे अभियंता इंजीनियर के रूप में विख्यात थे। उन्होंने सिखाया जीवन में जैसे भी परिस्थितियाँ क्यों न हो, आप अपने सपने को पूरा करने के लिए ठान लेते हैं तो उन्हें पूरा करके ही रहते हैं। अब्दुल कलाम मौसदी विचार के आज भी पीढ़ी के लिए बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं। देखिए आज भी आपका रोल मॉडल है कौन, अब्दुल कलाम। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन बारहवां आता है, इसमें क्या आता है आपका यहाँ पे उचित आपका विराम चिन्ह का आपको यहाँ पे आपको प्रयोग करना है, ठीक है। तो बहुत सिंपल आंसर है, कैसे करेंगे आप इसमें देखिए आपको इसको देख लेना है सिंपल। आपका छः नंबर क्वेश्चन, तो छः नंबर का क्वेश्चन आपको जब इसको दिया गया है आप यहाँ पे उत्तर लिख दीजिए पूरा, आपको अंतर, उत्तर जो है आपको मैं यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए मैं चली जाऊँगा और आपको यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे पूर्ण विराम, यहाँ पे लास्ट में आपको सभी में पूर्ण विराम और यहाँ पे आपको क्या होता है आपको यहाँ पे आपका योजक चिन्ह लगाना है और इस प्रकार से आप यहाँ पे पूरा आंसर कर दीजिए, आपको यहाँ पे योजक चिन्ह लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका तेरहवा, यहाँ पे आपको स्वामी आपका विवेकानंद के बारे में आपको यहाँ पे छह आपको विशेषता आपको स्वयं अपनाना चाहेंगे, आपको इसको लिखना है। तो आपको देखिए बहुत सिंपल है, कैसे करेंगे आप इसे, देखिए पहला आपका इनका क्या था आपका बता देते हैं आपको यहाँ पे हो जाएगा, पहला आपका यहाँ पे धैर्य रखना, ठीक है, आप इसके बारे में लिखिए। और इसके बाद आपका दूसरा आपका दृढ़ निश्चय के बारे में, तीसरा पॉइंट आपको, आपको यहाँ पे दिया गया है पूरा यहाँ तक। और इसके बाद देखिए पूरा आपका पॉइंट हो जाएगा। इसके बाद आपको चौथा यहाँ पे लिखा गया है आपका आत्मविश्वास लिखा है। और इसके बाद आपको यहाँ पे चार पॉइंट आपको यहाँ पे लिखना है, छः पॉइंट, ठीक है। तो इसके बाद आपको पांचवा पॉइंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये देखिए एकाग्रता। और इसके बाद आपको हम दिखा देते हैं, आपको ये आपका लिखा है एकाग्रता हो जाएगा और इसके बाद आपका यहाँ पे आपका छठवां हो जाएगा, ठीक है। चलिए कर लीजिए पूरे के पूरे पॉइंट आप यहाँ पे करिए। और इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्या लिखा है आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौदह, आपको निम्नलिखित आपको गद्यांश की आपको व्याख्या करना है। अपमान का बदला लूंगा, क्या लिखा है आपको यहाँ पे, अपमान का बदला लूंगा आपको यहाँ पे लिखा गया है। तो आप यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको इसका आंसर, शक्ति के सिंह का महाराणा प्रताप से अपमान हो जाने के बाद कहते हैं कि इस अपमान का बदला जरूर लेके रहूंगा और महाराणा प्रताप को हराकर विजयी बनूंगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन पंद्रहवा, आपको क्वेश्चन पंद्रहवा में आपको यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से आपको लिखा गया है खिलाड़ी भावना का अर्थ क्या होता है, ठीक है, तो आपको बताना है। और साथ में आपको खेल के माध्यम से किन नैतिक मूल्यों का विकास होता है और दिए गए चित्र के अनुसार आपको यहाँ पे उसके बारे में आपको लिखना है। तो चाहो तो आप यहाँ पे देखिए आपको हम पहले का आंसर दे देते हैं आपका ये वाला, तो आपको इसका आंसर कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आप इसका आंसर करिए। चलिए पूरा पूरा आंसर आपको दिखा देते हैं। आपको यहाँ पे प्रॉपर आपको हर एक आपका आंसर लिखा गया है। खेल भावना एक दृष्टिकोण है जो ईमानदारी पूर्वक खेलने और क्या क्या लिखा है यहाँ पे, टीम के साथियों पर विरोधियों के प्रति शिष्टाचार बरतने, नैतिक व्यवहार और सत्यनिष्ठा दिखाने और जीत व हार बड़प्पन पर प्रदर्शन की प्रेरणा देता है। आपको आंसर लिख लीजिएगा, जैसे आपको सहयोग की भावना, विचारशीलता, दृढ़ता, संयम, आत्मनियंत्रण और अनुशासन आदि, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमने आपके पूरे के पूरे आंसर आपको दे दिए हैं। और इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर सोलह आता है, तो सोलह क्वेश्चन में देखिए आपको यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से आपको यह पंक्तियों को आपको यहाँ पे व्याख्या करना है, ठीक है। या फिर अथवा में आपको यहाँ पे अपने विद्यालय के हैंड पंप की जांच हेतु आपको यहाँ पे सरपंच या पार्षद को एक पत्र लिखना है। तो चाहो तो आप ये वाला कर लो, मैं आपको आंसर पहले वाले का संदर्भ प्रसंग आपको यहाँ पे बता देता हूँ कैसे आपको यहाँ पे करना है। देखिए पहले आपको यहाँ पे संदर्भ मिल जाएगा, इसके बाद आपको यहाँ पे प्रसंग मिलेगा और इसके बाद आपका भावार्थ, ठीक है। चलिए तो पूरा आंसर आपको यहाँ पे इस पॉइंट के आधार पर आपको कर लेना है, ठीक है, कर लीजिएगा। और इसके बाद देखिए जैसे लिखा है प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक कक्षा सातवीं के छत्तीसगढ़ी भारती के पार्ट एक से लिया गया है और जिसके कवि रामावतार त्यागी जी हैं। प्रसंग में प्रस्तुत पद्यांश में कवि देश की रक्षा के लिए आशीर्वाद मांगने को कहता है। और इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन आपका सत्रहवां, आज़ादी के अमृत महोत्सव के बारे में आपको यहाँ पे आपको लिखना है। तो आपको इसमें निबंध बहुत सिंपल तरीके से आप लिख सकते हैं। देख लीजिए दस अंक का क्वेश्चन है, पूरा आपको यहाँ पे आंसर आपको यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पे आंसर देख लीजिए, पूरा आंसर कर लीजिएगा, एक एक आपको यहाँ पे आंसर आपको करना पड़ेगा, आपको अपने शब्दों में और बेहतरीन तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए पहले आप यहाँ तक कर लीजिए, है ना, आप यहाँ तक कर सकते हैं, पहले यहाँ तक कर लीजिए और इसके बाद इसके आगे आप यहाँ पे पूरा नीचे कर लीजिए। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे प्रॉपर आपको आंसर मैंने सत्रह तक के आंसर, एक एक क्वेश्चन के आंसर मैंने आपको दे दिए हैं। I hope ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को दिल से लाइक करके जाइएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय। मोहित।